दोस्तों WhatsApp आखिर ये कर क्या रहा है, कभी भी कुछ भी हक दे रहा है और लोग सोच रहे हैं कि WhatsApp में नया अपडेट आ गया। दोस्तों अगर आप जानोगे सच में आपको घिन आएगी WhatsApp पर, आखिर WhatsApp ऐसा कर कैसे सकता है। जी हाँ दोस्तों, WhatsApp में हाल ही में एक नया अपडेट आया है जो कि एक बहुत ही गंदा वाहियात वो अपडेट है और अगर आप जानोगे तुरंत अपने फोन से WhatsApp को अनइंस्टॉल करना चाहोगे। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कौन सा वो अपडेट है, तो video के साथ बने रहिए, बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. तो चलिए दोस्तों, जल्दी से हम अपने फोन में WhatsApp को ओपन कर लेते हैं और आपको बताते हैं उस अपडेट के बारे में जो कि एक बहुत ही वाहियात अपडेट है। अब यहां पर जैसा कि आप देख सकते हो कुछ इस तरह का WhatsApp मैंने खोल लिया है। ओके, अगर हमें किसी के पास कॉल करना रहता है तो यहाँ पर मान लीजिए कि मुझे इस पर कॉल करना है। कॉल करने के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन हमें मिलता था, वीडियो कॉल और वॉइस कॉल करने का ऑप्शन मिलता था, जिससे हम यहाँ से उसे कॉल कर सकते थे। लेकिन अब यहाँ पर अगर आप कॉल में आते हो तो कॉल में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक नया चीज देखने को मिलेगा जहां पर लिखा हुआ है क्रिएट कॉल लिंक। आखिर ये है क्या, इसे अगर हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा हुआ है, पहले हम जान लेते हैं क्या है ये। Anyone with WhatsApp can use this link to join this call, only share it with people you trust. यानी कि अगर आप जिसके पास ये लिंक भेजोगे वो पर्सन कोई ट्रस्टेड बंदा होना चाहिए। ओके, अब यहां पर ये कॉल टाइप है। देखिए कॉल टाइप यहां पर अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, वीडियो और वॉइस, यानी कि वीडियो कॉल और वॉइस कॉल। अब यहां पर मान लीजिए कि मैं वॉइस कॉल यहां पर सेट कर लेता हूं। करने के बाद दोस्तों यहां पर कॉपी लिंक है, तो यहां पर क्या करेंगे, इस लिंक को हम कॉपी कर लेंगे। लिंक कॉपी करने के बाद सिंपल बैक करेंगे और बैक करने के बाद दोस्तों आपका कोई भी मीटिंग वाला ग्रुप हो, जो कि आप जिस कंपनी में रहते हो या फिर अगर आप कोचिंग वगैरह करते हो और वहां पर ऑनलाइन क्लासेस होता है, मीटिंग होता है, मतलब ग्रुप में मीटिंग वगैरह होता है, तो ऑनलाइन वगैरह अगर होता है तो यहाँ पर उस ग्रुप में आप इस लिंक को जो वो सेंड कर दो। मान लो कि यहाँ पर मैं इसे सेंड कर देता हूँ। ओके, ये देखिए यहाँ पर मैं इसे सेंड कर दिया। अब सेंड करने के बाद दोस्तों क्या होगा कि यहाँ पर वो जो बंदा है जिसके पास मैंने भेजा है वो इस लिंक पर क्लिक कर कर और उस मीटिंग को जो ज्वाइन कर सकता है। मतलब मीटिंग जब हो रहा है तो वह उस मीटिंग को ज्वाइन कर सकता है। यहाँ पर टाइम टेबल आप लिख सकते हो, डेट लिख सकते हो कि अगले संडे को इतना बजे जो है मीटिंग होने वाला है, इस लिंक पर क्लिक कर कर और सभी लोग को ज्वाइन करना होगा मीटिंग। ओके, ऑनलाइन मीटिंग जैसे कि जूम वगैरह पर होता है, मतलब कि बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है जिस पर आप ऑनलाइन क्लासेस कर सकते हो, मीटिंग कर सकते हो ऑनलाइन। तो वही चीज़ व्हाट्सअप के अंदर ये चीज़ आया है। ये तो चलिए मानते हैं कि बहुत ही बढ़िया चीज़ है, ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, लेकिन मान लीजिए कि अगर आप इस मीटिंग को करने के बाद अपनी गर्लफ्रेंड से मतलब बात करने लगे वीडियो कॉल, और कोई बंदा अगर उस लिंक पर क्लिक कर कर और उस वीडियो कॉल में शामिल हो गया तो क्या करोगे? सच में बता रहा हूं, अगर मान लीजिए कि आप गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हो, वीडियो कॉल बात कर रहे हो, और जिस ग्रुप में इस लिंक को भेजो, डायरेक्ट अगर उस कोई बंदा अगर चाहा उस लिंक पर क्लिक कर कर आपका और आपकी गर्लफ्रेंड का जो प्राइवेट बात हो रहा है वो शामिल हो जाएगा और वो क्या बात कर रहे हो सब कुछ जो वो सुन सकता है। तो ये एक बहुत ही वाहियात जो है वो अपडेट है और एक तरह से अच्छा भी अपडेट है, दोनों चीज़ है। बाकी जिसको जैसे तरह जिस तरह से यूज करना है वो वैसे करेगा, अच्छे के लिए अच्छा है, बुरे के लिए बुरा है, तो वो सब पर अलग-अलग लोगों पर अलग-अलग चीज़ें वो डिपेंड करता है। ओके, तो यही अपडेट है जो कि आप वीडियो कॉल और वॉइस कॉल का लिंक आप अपने ग्रुप में सेंड कर कर और मतलब वीडियो कॉल और वॉइस कॉल ज्वाइन करवा सकते हो, मीटिंग कर सकते हो, ऑनलाइन क्लासेस कर सकते हो ग्रुप में। ओके, तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है और एक तरह से मतलब बहुत ही खराब चीज़ है। तो यही था दोस्तों छोटा सा अपडेट व्हाट्सअप के अंदर। उम्मीद करता हूँ आपको शायद पसंद आया होगा या फिर नहीं आया होगा। मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपका इस पर क्या ओपिनियन है। ओके, वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसी कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।